हेलो एव्रीबन दिस वर्शाम हाटी एंड वेलकम तो मैं चैनल ब्रिलियंट माइड्स तो आज की इस वीडियो में क्लास 10 थेक्साइज 5.2 का कोश्चिन नमर 15 सौल करेंगे कोश्चन हमें दिया है तो हमें क्या बोला है हमें दो एपी दी है तो सबसे पहले मैं एपी राइट डाउन कर देती हूँ ताकि एजी हो जाएगा समझना तो जो हमारी फर्स्ट एपी हमें गिवन है वो क्या है देखो ये वाली 63, 65, 67 and then dash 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 और सेकेंड एपी हमें गिवन है सेकेंड एपी is equal to 3, 10, 17 and dash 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 यह हमारी फर्स्ट एपी है यह है सेकेंड हमें कोश्चन हो बोला है कि इन दोनों एपी की कौन सी value of n यानि की n की value और nth term same होगी equal यानि की बराबर होगी तो हमें इसमें n और nth term find करनी है तो अपना question start करते है यहाँ पे हमें जो AP दी है first AP first AP दी है 63 यह रख लेंगे यह 63 first term है second term हमें दे रखे 65 यह 65 हमें second term हो गई third term हमें दे रखे 67 और उसके बाद हमें terms नहीं दी है और यह terms continue होगी second AP में हमें first term दी है 3 second term दी है 10 third term हमें given है 17 fourth term नहीं दी है fifth term भी नहीं दी है और उसके आगे कोई भी term नहीं दी है अब हमें यही AP यूज करके जो हमें given है इसी को यूज करके अपना answer find करेंगे तो हम क्या करेंगे सबसे पहले an formula लगाएंगे यहां लिखेंगे an is equal to a plus n-1 और d तो यहां पर हमें a की 0 हो तो फहला हम marking करनेंगे यहां आपर यहां आजाएगा first term first box में हमारी first term है a1 second हो जाएगी a2 third हो जाएगी a3 यहां पर यह हो जाएगी a1 यह हो जाएगा a2 यह हो जाएगा a3 ठीक है अब यहां पर हमें nth term और n term दोने ही fine करनी है तहम क्या करेंगे aN हमें नहीं गिवन है aN कोंसे term होती है nth यह हमें fine करनी है तहम यहां पर लिखेंगे aN is equal to a हमें given a क्या है 63 तहम यहां लिखेंगे 63 plus nb हमें fine करना है तहम यहां लिखेंगे n-1 और D हम निकाल सकते हैं, D के से निकाल सकते हैं, हमें 1st, 2nd, 3rd term दिए हैं, तो हम यहां लिख सकते हैं, देखो, D निकालने के लिए हमें क्या करना पुदता है, D होता है हमारा A2 minus A1, A2 की विलिए 165, minus A1 की विलिए 63, 65 minus 63 क्या हो जाएगा, D की विलिए आजएगी 2, तो यहां दे रखा है वैसे वैसे ही solve करेंगे तो an is equal to 63 plus यह मंटी प्लाइम है तो 2 into n करेंगे क्या answer आगा 2n और 2 into minus 1 करेंगे क्या हो जाएगा minus का 2 यह answer आगया तो an की वल्ली आई an यहाँ देखो an की वल्ली क्या आई an is equal to 63 plus 2n minus 2 यह हमारी an की वल्ली आ गई अब हम क्या करेंगे दूसरी वल्ली जो a प्य है उसकी an value निकालेंगे तो an is equal to a plus n minus 1 और d तो यहाँ पे भी हमें an नहीं दे रखा तो यहाँ लिखेंगे an is equal to a, a term कौन सी है 3 तो 3 plus n minus 1 और d, d हम नकालेंगे यहाँ पे, तो first और second term दी है तो हम हमनें use कर लेंगे d is equal to a2 minus a1, a2 की वल्ली है 10, 10 minus a1 की वल्ली है 3, 10 minus 3, 7 तो हमारे difference आगया 7 तो यहाँ हम लिख लेंगे d की जगा पे 7, तो an की वल्ली का है, an is equal to 3 plus 7 into n, 7n, 7 into minus 1, minus 7 तो यहाँ पे a n की वह लिए a n is equal to 3 plus 7 n minus 7 यहाँ पे a n इसके equal है यहाँ पे a n इसके equal है तो हम कह सकते हैं देखो जैसे हम यहाँ पे करते हैं जैसे हम करते हैं कि 1 is equal to 2 and 2 is equal to 3 तो हम कह सकते हैं कि 1 is also equal to 3 देखों, मैं दوبारा समझा रही हूं, अगर one हमारा two के equal है और two three के equal है, तो हम कह सकता हैं, यह दोना टर्म भी आपस में equal है, तो हम लिखेंगे 63 plus 2n minus 2 is equal to 3 plus 7n minus 7 ठीक है हमने ऐसे लिख लिख लिए अब हम क्या करेंगे terms को shift करेंगे यहाँ पर 63 और minus 2 क्या है common term है स्वारी constant term है तो हम क्या करेंगे plus का 63 minus का 2 plus minus minus तो क्या हो जाएगा 61 61 क्या बचा 61 plus 2n is equal to यहाँ प्लस माइनस माइनस हो जाएगा 3 और 7 constant हो में तो minus 7 में plus 3 करेंगे plus minus minus 7 में से 3 minus क्या बचा 4 और minus का sign क्योंकि minus का sign यहाँ पर बड़े नंबर के साथ है 7 के साथ और plus का 7n अब हम करेंगे terms को shift यहाँ पर plus minus का 4 है इधर जाएगा क्या हो जाएगा plus कती है जाएगा 61 plus 5 is equal to यहाँ पर plus का 2n है इधर shift हो जाएगा minus का यहाँ हो जाएगा 7n minus 2n तो 61 plus ओ स्वारी 4 है यहाँ पर यह प्लस 4 करेंगे ता आंसर क्या है जाएगा 65 is equal to 7n minus 2 plus minus minus 7 में से 2 माइनस करेंगे क्या हो जाएगा 5 और n तो अब n की वल्य निकाल लेता हम क्या करेंगे 5 को shift करेंगे 5 यहाँ multiply में इधर आके क्या हो जाएगा डिवाइड में तो यहाँ जाएगा 65 अपन में 5 यहाँ यहाँ आप हम करेंगे cancel is equal to n 5 1 5 5 13 65 तो n की वल्यू क्या आई देखो n आया हमारा 13 अब हमें क्या बोली थी यहाँ पर n की वल्यू फाइंड करने को बोली थी देखो find the value of n and nth तो हमने n तो find कर लिया यानि की जो 13 जो वैल्यू है वो क्या होगी इन दौनों एपीज की इक्वल होगी आप हम क्या करेंगे इस n की वैल्यू पूट करके हम अपनी nth टर्म भी निकाल लेंगे तो an is equal to a plus n minus 1 और d यहाँ पर लिख रहा है अब हम यहाँ पर nth टर्म फाइंड करेंगे तो वह भी लिख लेंगे तो nth टर्म फाइंड करनी है तो यहाँ पर an is equal to a की वैल्यू क्या थी देखो यहाँ पर a की वैल्यू हमें दोनों हमारे एक्वल आएंगे तो हम कोई सा भी एपी ले सकते हैं यहाँ पर हम देखेंगे 63 ले लेंगे अपनी a वैल्यू 63 ले लेंगे ठीक है यहाँ लिख लिए 63 प्लास पहले हमना फर्स्ट एपी ले र लिखेंगे हम 2 लिख दिया यहां के बचा 63 13 में से 1 माइनस करेंगे क्या बचाएगर 12 इंटू 2 तो an is equal to 63 प्लस 1224 तो 63 में से हम 24 को माइनस करेंगे उस वरे में तो माइनस करें में तो ध्यान नहीं दिया यहां पर प्लस का साहिन है तो माइनस नहीं करेंगे प्लस करेंगे तो प्लस करेंगे 24 तो आंसर क्या देगा 7 और 87 तो an जो हमारी nth term है वो हमारी an होती है यहां पर हमारी nth term क्या ही है यहां पर हमारी nth term है 87 लेकिन ह हमें क्या है second term जो second AP है उसकी भी same लानी है तो अब हम क्या करेंगे second AP वाली terms को यहाँ पर use कर लेंगे तो यहाँ लिख लेंगे हम side में an is equal to a plus n minus 1 और d तो यहाँ पर हमें an की value निकालनी है तो an को an लिखेंगे a अब second AP में हमारे a की value किया थी 3 और difference था हमारा 7 तो अब हम यहाँ पर लिखेंगे a की value थी 3 plus n की value हमने यहाँ निकाली है 13 13 minus 1 और difference किया था हमारा 7 अभी हमने उपर देखा था 7 लिख लिया यहाँ बचे का an is equal to 3 plus 13 minus 1 12 12 into 7 करेंगे तो an is equal to 3 plus 12 7 से क्यों होता है यहाँ multiply कर लेंगे यहाँ answer आजएगा हमारा 84 तो an 84 plus 3 करेंगे तो an क्यों लिख लिखाएगी an is equal to होजएगा हमारा 87 तो यहाँ पर हमारी क्या है दोनों terms an की equal आईएगे तो इसी के साथ हमारा class 10th exercise 5.2 का question number 15 complete होता है I hope आपको question समझ में आया होगा और वीडियो अच्छी लगे होगी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करेंड सब्सक्राइब मैं चैनल फॉर मोर वीडियो थैंक यू थैंक यू फॉर वाचिंग झाल